दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे mada Janan Tantra के विषय में, यानी कि female reproductive system के विषय में। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। mada Janan Tantra के मुख्य अंग दो अंडाशय यानी कि एक जोड़ी अंडाशय पाया जाता है और अंडवाहिनियाँ, गर्भाशय, योनि एवं भग होते हैं। स्त्रियों में यौनारंभ 12 से 13 वर्ष की आयु में शुरू हो जाता है। एक जोड़ी अंडाशय वृक्क के नीचे यानी किडनी के नीचे उदर गुहा में पृष्ठतल पर चिपके रहते हैं। देख लीजिए इसमें अंडाशय कहाँ है, यहाँ पर अंडाशय, ये उदर गुहा के पृष्ठतल पर चिपका रहता है। अंडाशय के समीप में अंडवाहिनियाँ अथवा डिंबवाहिनियाँ एक कीप की तरह शुरू होती हैं। देख लीजिए यहाँ पर अंडवाहिनियाँ, अंडवाहिनियाँ जो है दोस्तों ये एक कीप की तरह चिपकी रहती हैं। दोनों ओर की डिंबवाहिनियाँ नलिकाएं जुड़कर एक बड़ा कोष्ठ बनाती हैं। एक बड़ा कोष्ठ बनाने का मतलब है दोस्तों एक कोष्टक की तरह संरचना बनाती हैं। ये देख लीजिए ये, ये है गर्भाशय जो कि एक कोष्टक की तरह संरचना बना हुआ है। गर्भाशय एक छोटे कोष्ठ योनि में खुलता है। ये देख लीजिए एक छोटा कोष्ठ, इसे योनि कहते हैं और योनि द्वारा बाहर खुलता है, यानी कि योनि द्वारा ये ऐसे ही बाहर खुलता है। स्त्रियों में पुरुष के शिश्न के समजात यानी कि समान दिखने वाली क्लाइटोरिस होता है। अंडाशय अंडाणु, अंडाणु को दोस्तों मादा युग्मक भी कहते हैं तथा कुछ हार्मोन्स बनाते हैं। जो अंडाशय होते हैं वह मादा युग्मक और कुछ हार्मोन्स बनाते हैं। कुछ हार्मोन्स बनाने का मतलब दोस्तों जैसे कि एस्ट्रोजन और एंडोस्टेरोजन के नामक हार्मोन्स ये बनाते हैं। योनि लगभग आठ से दस सेंटीमीटर लंबी मांसल रचना होती है। दोस्तों जो योनि होता है वह आठ से दस सेंटीमीटर मांसल यानी कि मांस से भरा हुआ नलिका होती है, जो संभोग के समय नर लिंग जिसे शिश्न के नाम से भी जानते हैं, यह नर लिंग को ग्रहण करता है। दोस्तों आपको सिर्फ चार मुख्य चीज़ें याद रखनी है। पहला गर्भाशय, दूसरा अंडाशय, तीसरा अंडवाहिनियाँ और चौथा योनि। इन चार चीज़ों के बारे में आपको ध्यान देना है। चलिए एक बार स्ट्रक्चर को फिर से देख लेते हैं। वृक्क के नीचे एक जोड़ी अंडाशय पाया जाता है, एक ये है दोस्तों, दूसरा ये है, और अंडाशय के ठीक ऊपर पाया जाता है अंडवाहिनियाँ, और अंडवाहिनियाँ एक कोष्टक की संरचना का निर्माण करती है, जिसे क्या कहते हैं गर्भाशय। देख लीजिए ये कोष्टक की समान संरचना, इसे गर्भाशय कहते हैं। और ये गर्भाशय दोस्तों कहाँ पर खुलता है, योनि। ये देख लीजिए ये जो ये किसकी संरचना है, ये गर्भाशय की संरचना है, और ये ऐसे आया और गर्भ योनि में खुला। दोस्तों इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो जरूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो में कहीं भी थोड़ा सा भी डाउट्स है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं उसका आंसर जरूर दूंगा। चलिए इस वीडियो में फिलहाल इतना। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।